कक्षा सातवीं, प्रश्नावली 4.1, प्रश्न संख्या चार। चार प्रश्न नंबर में हमें कथन दिए हुए हैं और हमें कथनों को समीकरण के अंदर बदलना है। कथन क्या होता है? कथन का मतलब है कोई चीज़, कोई बात जो किसी के द्वारा कही गई हो। अब उस कथन को हमें समीकरण के रूप में लिखना है कि उस कथन का समीकरण क्या बनेगा। तो प्रश्न संख्या चार का पहला भाग है, एक कथन है संख्याओं x और चार का योग नौ है। तो इसका समीकरण बनाएंगे हम, समीकरण हो जाएगा x और चार, और का मतलब जोड़, बराबर नौ। x और चार का योग नौ है। X को और चार को हमने जोड़ दिया और बराबर नौ के रख दिया। ये एक समीकरण बन गया अब यहाँ से, क्योंकि समीकरण में मैंने बताया था समीकरण क्या होता है। समीकरण के अंदर एक राशि चर होती है जो x y z कुछ भी हो सकती है। दूसरा उसके अंदर एक समता का या बराबर का निशान अवश्य ही होगा। तो ये x जमा चार बराबर नौ हमारा समीकरण बन जाएगा। नेक्स्ट है y में से दो घटाने पर आठ प्राप्त होता है। यहाँ पर चर है जो y है, y में से दो को हमने घटा दिया बराबर आठ, यानी आठ प्राप्त होता है तो आठ के बराबर आएगा। तो y माइनस दो बराबर आठ, ये समीकरण बन जाएगा। A का दस गुणा सत्तर है, यहाँ पर चर है वो a है, तो a का का दस गुणा, a को हमने दस से गुणा की, a का दस गुणा सत्तर है यानी बराबर है सत्तर। का का अर्थ होता है वैसे गुणा, तो a का दस गुणा, a को हमने दस से गुणा की बराबर सत्तर। इसको और आगे ले सकते हैं, a गुणा दस हो जाएगा दस ए बराबर सत्तर। अगला है संख्या b को पाँच से भाग देने पर छः प्राप्त होता है। संख्या है कोई b, b यहाँ पर एक चर है, उसको हमने पाँच से भाग दिया छः प्राप्त होता है, बराबर आएगा छः से। इसको आगे लिख सकते हैं, भाग का मतलब होता है बटे, तो बी बटे पाँच बराबर छः। नेक्स्ट है टी का तीन चौथाई पंद्रह है, टी यहाँ पर चर राशि है, उसका तीन चौथाई का माने गुणा, तीन चौथाई तीन बटे चार, तीन चौथाई का मतलब होता है तीन बटे चार बराबर है पंद्रह। और आगे इसको हल कर सकते हैं हम, गुणा करेंगे ऊपर तीन की और टी की, तो तीन टी बटे चार बराबर पंद्रह। नेक्स्ट पार्ट है एम का सात गुणा और सात का योगफल आपको सतहत्तर देता है। तो समीकरण बनाएंगे एम, एम यहाँ पर चर राशि है, एम का सात गुणा, तो एम को सात से गुणा कर दिया और सात का योगफल, योगफल यानी जोड़, एम के सात गुणे का को के अंदर हमने सात जोड़ दिया, एम का सात गुणा और सात का योगफल यानी जोड़ आपको सतहत्तर देता है, यानी बराबर आएगा ये अब सतहत्तर के। यहाँ से और इसको सॉल्व करेंगे तो एम गुणा सात हो जाएगा सात एम जमा सात बराबर सतहत्तर, ये हमारा समीकरण बन जाएगा। अगला पार्ट है एक संख्या की x की चौथाई, एक संख्या x है उसकी चौथाई ऋण चार आपको चार देता है। तो एक संख्या x, x हमारे पास एक चर राशि है, उसकी चौथाई का मतलब है एक चौथाई, तीन चौथाई था तीन बटे चार, तो चौथाई हो जाएगा एक बटे चार, तो इसको हम एक बटा चार से गुणा करेंगे। ऋण चार, ऋण का मतलब होता है घटा और धन का मतलब होता है जमा, तो ऋण चार आपको चार देता है तो बराबर चार। आगे हल करने पर x गुणा एक बटा चार हो जाएगा x बटा चार घटा चार बराबर चार, यह समीकरण बन जाएगा। अगला पार्ट है यदि आप y के छः गुणे में से छः घटाएं तो आपको साठ प्राप्त होता है। Y के छः गुणे, y लिया हमने चौरासी, इसका छः गुणा यानी छः से गुणा, इसमें से घटाएं कितना छः, तो हमें प्राप्त होता है कितना साठ, तो बराबर साठ।
हल करेंगे y गुणा छः हो जाएगा छः वाई घटा छः बराबर साठ। नेक्स्ट है, यदि आप जेड के एक तिहाई में तीन जोड़ें तो तीस प्राप्त होता है। समीकरण बनेगा जेड, जेड हमारी चर राशि है, इसका एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब है एक बटा तिहाई तीन में तीन जोड़ें तो जमा तीन बराबर मिलता है हमें तीस। ये समीकरण हो जाएगा, इसको लिखेंगे आगे जेड बटा तीन जमा तीन बराबर तीस, ये हमारा समीकरण बन जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित समीकरणों को सामान्य कथनों के रूप में लिखिए। यहाँ पर हमें समीकरण दिया हुआ है, उसको हमें कथन के रूप में लिखना है, यानी उसको समीकरण को हम किस तरह से पढ़ेंगे। तो ये प्रश्न चार का बिल्कुल उल्टा है। यहाँ पर समीकरण दिया हुआ है और समीकरण को हमें कथन के रूप में लिखना है, यानी हम समीकरण को किस तरह से पढ़ेंगे। तो पहला है p जमा चार बराबर पंद्रह, इसका कथन हो जाएगा p में चार जोड़ने पर पंद्रह प्राप्त होता है या पंद्रह मिलता है, कैसे भी इसको लिख सकते हैं। तो ये इसका कथन हो जाएगा। दूसरा भाग है m माइनस सात बराबर तीन, इसको लिखेंगे m में से सात घटाने पर, क्योंकि यहाँ पर m घटा सात है, m में से सात घटाने पर तीन आएगा या तीन प्राप्त होता है। तीसरा भाग है दो एम बराबर सात, कथन लिखेंगे m का दो गुणा, क्योंकि m को दो से गुणा किया हुआ है तो m का दो गुणा सात के बराबर है, बराबर दे रखा है सात, इसको लिखेंगे m का दो गुणा सात के बराबर है। अगला है m बटा पाँच बराबर तीन, कथन हो जाएगा m को या m का एक बटा पाँच तीन देता है। M का एक बटा पाँच का, का मतलब होता है गुणा, तो m गुणा एक बटा पाँच करेंगे तो m बटा पाँच ही आएगा। तो ये है m का एक बटा पाँच, यहाँ m के भाग में पाँच है, इसका अर्थ है कि m को गुणा किया हुआ है एक बटा पाँच से, या ये कह सकते हैं कि m को भाग किया हुआ है पाँच से। तो m का एक बटा पाँच तीन देता है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि m को पाँच से भाग करने पर तीन प्राप्त होता है, दोनों तरह से लिख सकते हैं। अगला भाग है तीन एम बटा पाँच बराबर छः, कथन हो जाएगा m का तीन बटा पाँच छः के बराबर है, क्योंकि यहाँ पर m को गुणा किया हुआ है तीन बटा पाँच से, तो m का तीन बटा पाँच छः के बराबर है। या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि m का तीन बटा पाँच छः देता है, या m को तीन बटा पाँच से गुणा करने पर छः प्राप्त होता है, कैसे भी लिख सकते हैं। अगला भाग है तीन पी जमा चार बराबर पच्चीस, कथन बनाएंगे p को तीन से गुणा करके चार जोड़ने पर पच्चीस प्राप्त होता है। हमने लिखा है p को तीन से गुणा करके चार जोड़ने पर पच्चीस प्राप्त होता है, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं p का p के तीन गुणे में चार जोड़ने पर पच्चीस प्राप्त होता है, या पच्चीस आएगा।
दोनों ही कथन ठीक है, कोई से को हम लिख सकते हैं। अगला पार्ट है चार पी माइनस दो बराबर अठारह। तो कथन हो जाएगा पी के चार गुने में से दो घटाने पर अठारह आएगा या अठारह प्राप्त होता है। अगला है पी बटा दो जमा दो बराबर आठ। इस समीकरण को हमें कथन में लिखना है, तो लिखेंगे इसको पी के आधे में दो जोड़ने पर आठ प्राप्त होता है। या लिख सकते हैं कि पी के आधे में दो जोड़ने पर आठ आएगा, क्योंकि यहाँ पर पी को दो से भाग किया हुआ है, तो यहाँ पर किसी संख्या को दो से भाग करते हैं तो वो आधी हो जाती है, तो पी के आधे में दो जोड़ने पर आठ प्राप्त होता है। प्रश्न संख्या छः, निम्नलिखित के समीकरण बनाइए। हमें यहाँ पर इनके समीकरण बनाने हैं। तो पहला पार्ट है, इरफान कहता है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पाँच गुणे से सात अधिक कंचे हैं, जबकि इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं और हमें परमीत के कंचों की संख्या को m मानकर चलना है। तो समीकरण क्या होगा, परमीत के कंचों की संख्या है m। अब इरफान कहता है कि उसके पास, परमीत के पास जितने कंचे हैं, परमीत के पास कंचे हैं m, उसके पाँच गुणे, उनका पाँच गुणा, यानी m को हमने पाँच से गुणा किया, से सात अधिक, सात अधिक है तो सात जुड़ेगा। ये हैं इरफान के कंचे, जबकि इरफान के पास कंचे कितने दे रखे हैं, सैंतीस। ये भी इरफान के कंचे हैं और ये सैंतीस भी, तो दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर, क्योंकि ये भी इरफान के कंचे हैं और सैंतीस कंचे इरफान के दिए हुए हैं, तो ये इसके सैंतीस के बराबर हो जाएगा। इसको आगे हल करेंगे तो पाँच एम गुणा पाँच हो जाएगा पाँच एम जमा सात बराबर सैंतीस। दूसरा भाग है, लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है। उनकी आयु, उनकी यानी लक्ष्मी के पिता की, लड़की की आयु, लड़की यानी कि लक्ष्मी के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है और लक्ष्मी की आयु हमें वाई मान के चलना है, तो हमने लक्ष्मी की आयु वाई ले ली। तो अब प्रश्न में देखिए, लक्ष्मी के पिता की आयु उनचास वर्ष है, ये उनचास वर्ष, और उसकी जो आयु है वो लड़की की आयु का तीन गुना, लड़की की आयु लक्ष्मी की आयु है वाई, इसका तीन गुना से चार वर्ष अधिक, अधिक है तो जुड़ेगा, कितना अधिक है चार, तो चार जुड़ जाएगा। ये है लक्ष्मी के पिता की आयु और ये उनचास भी क्या है लक्ष्मी के पिता की आयु, दोनों बराबर हो गई। समीकरण यहाँ से हो जाएगा तीन गुणा वाई, तीन वाई जमा चार, उनचास को इधर रख लेंगे बराबर उनचास। दाएँ पक्ष को बाएँ तरफ ले जाने पर और बाएँ पक्ष को दाएँ तरफ ले आने पर दोनों पक्षों के मान में कोई अंतर नहीं पड़ता। अगला है, अध्यापिका बताती है कि उनकी कक्षा में एक विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक का दुगना धन सात है। अधिकतम अंक सतासी हैं और न्यूनतम अंकों को हमें एल मान के चलना है, तो वो न्यूनतम अंक हमारे एल हैं। तो प्रश्न के अनुसार विद्यार्थी द्वारा प्राप्त किए गए अधिकतम अंक, अधिकतम अंक दिए हुए हमें सतासी, अधिकतम अंक सतासी दिए हुए हैं, ये बराबर होगा प्राप्त किए गए न्यूनतम अंक, न्यूनतम अंक है एल का दुगना, इसको दो से गुणा, धन सात, धन का मतलब होता है जोड़, ऋण का मतलब घटा, तो धन सात यानी जमा सात, ये हो जाएगा। एल गुणा दो हो जाएगा दो एल जमा सात बराबर हो जाएगा सतासी। दाएँ पक्ष को बाईं तरफ और बाएँ पक्ष को दाएँ तरफ हमने बदल दिया है, उससे समीकरण में कोई अंतर नहीं पड़ता। तो ये हमारा समीकरण हो जाएगा दो एल जमा सात बराबर सतासी। चौथा पार्ट है, एक समद्विबाहु त्रिभुज में शीर्ष कोण प्रत्येक आधार कोण का दुगना है। माना प्रत्येक आधार कोण बी डिग्री है और हम याद रखना है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ 180 होता है। तो यहाँ पर हमने एक त्रिभुज बनाई है समद्विबाहु त्रिभुज। समद्विबाहु त्रिभुज वो होती है जिसके अंदर दो भुजाएँ बराबर हों, सम माने बराबर, द्वि माने दो, बाहु यानी भुजा, दो बराबर भुजा। तो जिस त्रिभुज में दो भुजाएँ बराबर होंगी वो होगी समद्विबाहु त्रिभुज। और समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सामने वाले कोण भी आपस में क्या होंगे, बराबर। तो ये त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसके अंदर ए बी बराबर है ए सी, भुजा जो ए बी है वो ए सी के बराबर है। भुजा ए बी के सामने का कोण है सी, ए सी के सामने का कोण है बी, तो ये कोण भी आपस में बराबर होंगे। और हमें दे रखा है कि आधार कोण, आधार वो होता है जिसके ऊपर त्रिभुज टिकी हुई है। तो इस त्रिभुज ए बी सी का आधार है वो बी सी है, तो आधार कोण हो गया आधार के ऊपर बने हुए कोण, तो आधार के कोण हो जाएंगे ये कोण बी और कोण सी, और ये प्रत्येक है बी डिग्री का, ये भी बी डिग्री का और ये भी बी डिग्री। क्यों? क्योंकि दोनों कोण बराबर हैं। कोण बी है वो कोण सी के बराबर है समद्विबाहु त्रिभुज के कारण। तो दिया हुआ है कि शीर्ष कोण, शीर्ष कोण होता है जो ऊपर का, ये ए कोण शीर्ष है, बी कोण शीर्ष है और सी भी शीर्ष कोण है, लेकिन यहाँ पर इनको आधार माना गया तो कोण ए हमारा शीर्ष कोण होगा, और वो क्या है, प्रत्येक आधार कोण का दुगना। ये बी डिग्री है तो ये कोण हो जाएगा दो बी डिग्री, दोगुना, बी का दोगुना दो बी। अब हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ 180 होता है, तो उस नियम के अनुसार जोड़ेंगे हम कोणों को। ये कोण है बी आधार का, ये दूसरा कोण बी आधार का, और तीसरा कोण शीर्ष वाला जो है इनका दुगना यानी दो बी डिग्री। तीनों कोणों को जोड़ दिया और तीनों कोणों का जोड़ होता है 180 डिग्री। तो बी जमा बी जमा दो बी बराबर हो जाएगा 180 डिग्री। इनको जोड़ेंगे तो ये आएगा हमारे पास चार बी बराबर 180 डिग्री। तो यहाँ से ये हमारा समीकरण बन जाएगा, चार बी डिग्री बराबर होगा 180।